नमस्कार जयभीम दोस्तों, मेरे चैनल में आज आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम लोग रूम क्लीनिंग कैसे करते हैं और बेड की थोड़ा टिप्स बताने वाली हूँ मैं। तो चलो देखते हैं आज की हम लोग की रूटीन कैसे होती है एक हाउस वाइफ की। तो सबसे पहले हम लोग बेड वगैरह पूरा ठीक कर लेंगे। और ये जो बेड मैं बता रही हूँ ना, ये देखो चादर वगैरह बिल्कुल भी स्लिप नहीं होता है, क्योंकि मैंने इसमें डोरी लगा दी है। और पहले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर हमारा चादर बार बार स्लिप होता है और हमें दिन में दो चार बार जमाना ही पड़ता है, अगर कोई व्यक्ति अगर हमारे घर में आ गया है और बैठे हैं ना, तो उसके साथ में ना चादर पूरा ख़राब हो जाता है। तो हम लोग को ना मतलब किस प्रकार से हम लोग एक साथ में ही हमारा चादर भी ख़राब न हो और जैसा हमने बिछाया है वैसे ही रहे, क्योंकि इस चादर को ना दोस्तों जैसे हमने जो डाला है ना वो चादर हम जब निकालेंगे ना तभी निकालेंगे, वरना वो जैसा बिछा हुआ है ना वैसे ही बिछा रहेगा। इसके पहले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि मतलब किस प्रकार से चादर को अपन को बिछाना है और कैसे सेटिंग करना है। तो ये मैंने सारे बेडरूम में ऐसे ही किया हुआ है। तो ये जैसे ये टू सीटर वगैरह में जमा जमा लूँगी और उसके बाद में ये देखो ये दूसरा जो चादर है ना, ये भी मैं आपको बता दूँगी कि, कि इस बेडरूम का चादर भी मैंने ऐसे ही बिछाया हुआ है। इसमें भी मैंने डोरी लगा दी है ताकि ऊपर से साफ़ कर लो और साफ़ करने के बाद में ना जैसे ही रखेंगे ना वैसे ही वो चादर जमा रहता है। ये देखो ये मैंने इसमें भी डोरी लगा दी हुई है और बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि हमारा बहुत इसमें ना टाइम कम लगता है और नहीं तो फिर बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, क्योंकि हमको चादर इधर उधर से पूरा जमाना पड़ता है, स्लिप हो जाता है ना वो चादर। तो इस प्रकार से मैंने ये चादर को भी सेट कर दिया था ताकि हमारा जल्दी रूटीन का काम रहता है डेली, तो वो उसमें क्या होता है हमको बहुत टाइम लगता है चादर वगैरह जमाने में। तो इसलिए मैं ऐसे ही मैंने पूरे बेड पर ऐसे ही चादर बिछाए हुए हैं और बहुत टाइम कम लगता है इसमें। लेकिन क्योंकि हमको पता है ना कि हमको घर में डेली रूटीन का काम है हमारा, तो हमको कैसे सेट करना है और कितने जल्दी हम लोग काम फिनिश कर सकते हैं। तो मैं अभी ये बेडरूम वगैरह में आ गई हूँ। बेडरूम की भी थोड़ी सी साफ़ सफाई मैंने कर ली है आज। और ये मेरे जो रस्सी दिख रही है ना, इस पर अभी बरसात का मौसम है ना, तो पूरे कपड़े वगैरह हम लोग अंदर ही सुखाते हैं, क्योंकि बाहर धूप भी नहीं रहती है और बाहर जगह भी नहीं है। तो ये सारा पूरा बेडरूम का ये मेरा रूम है और इसमें थोड़े हमारे मेकअप वगैरह की क्रीम वगैरह भी मैंने साथ में इसमें रखी हुई है, क्योंकि बार बार हमको इधर उधर जाना न पड़े करके एक साथ में ही सब रखी हुई है। तो ये देखो ये मेरा बेडरूम भी पूरा फिनिश हो गया है और साथ में ये मेरी सिलाई मशीन है जिसमें मैं सिलाई वगैरह कर लेती हूँ, ब्लाउज़ वगैरह। और थोड़ा कुछ अगर जैसे अपने फटे कपड़े रहते हैं ना तो उनको भी सिलाई कर लेती हूँ। तो दोस्तों ये ना हमारे पूरे रूम एक साथ में पूरे क्लीन हो चुके हैं। और क्लीन होने के बाद में ना फिर हम लोग देखते हैं कि हमें और क्या बाकी रह गया है। तो ये मैंने पूरे रूम, जैसे तीन ही रूम है, ज़्यादा रूम तो है नहीं, तो ये मैंने पूरे क्लीन कर लिए हैं। ये बेड वगैरह ये तो आपको दिखाया है मैंने कैसे क्लीन किया है। और ये फिर बेड का तो बहुत अच्छा ये आइडिया है दोस्तों, ये बहुत लोगों ने ट्राई किया और आप भी ये ट्राई करके देखना, बहुत आपका समय कम बचेगा। तो ये फिर मैं कांच वगैरह भी थोड़ा साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि सारे रूम में मेरे कांच लगे हुए हैं, तो मैं ये कांच वगैरह भी पूरा क्लीन करके इसको फिनिश कर दूँगी। और बहुत थक जाते हैं दोस्तों, इतना सारा काम इकट्ठा करने में आता है ना। तो दोस्तों आज का मेरा ये वीडियो आप लोगों को कैसे लगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। थैंक यू, नमस्कार, जय भीम।